Hello everyone, academic mathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। जो हम लोगों का quadratic equation का फैक्टराइजेशन था, जिसमें हम लोग अभी पहला पार्ट पढ़ चुके हैं, उसमें हम लोगों ने फैक्टराइजेशन थ्योरम से देखा था कि कैसे हम लोग quadratic equation को फैक्टराइज करते हैं। ठीक है, जो इसका फर्स्ट पार्ट था। आज हम लोग सेम उसी चीज़ को फिर से देखेंगे और अब की बार देखेंगे कि इस quadratic equation को हम लोग sridharacharya फॉर्मूले से कैसे फैक्टराइज कर सकते हैं, सॉरी फैक्टराइज कैसे कर सकते हैं। तो पहला पार्ट जो था उसमें हम लोगों ने क्या देखा था, फैक्टराइजेशन थ्योरम, या फिर फैक्टराइज करके कैसे हम quadratic equation को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड अब हमारा क्या आ जाएगा, sridharacharya formula. ठीक है, इसके बेस पे आज हम लोग देखेंगे कि कैसे हम अपने quadratic equation को सॉल्व करते हैं। अब हम लोग अगर sridharacharya फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला क्या होता है, minus b plus minus root of b square minus 4ac total का डिवाइडेड बाई 2a। ठीक है, ये हमारा मेन फार्मूला होता है। अब यहाँ से दो हमारे रूट निकलेंगे, एक क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे प्लस माइनस लगा हुआ, तो एक बार हमको प्लस लेना है और एक बार माइनस लेना है। क्लियर। तो अगर इसको हम ब्रेक कर दें तो पहला हमारा क्या हो जाएगा, minus b plus square root of b square minus 4ac divided by 2a। ठीक है, और सेकंड क्या हो जाएगा, यहाँ से रूट हम लोगों का क्या मिलता है, x मिलता है। ठीक है, सेकंड क्या हो जाएगा, minus b minus square root of b square minus 4ac divided by 2a। ठीक है, ये दो रूट हो गए हम लोगों के। क्लियर। अब हम लोग आज चलते हैं एग्जाम्पल के बेस पे देखते हैं इसको। तो हम लोगों का पहला एग्जाम्पल है 6x² minus 7x plus 2 is equal to 0। Clear. हमारे पास जो sridharacharya formula वो क्या है, minus b plus minus b square minus 4ac by 2a। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे a और b और c का वैल्यू देख लेते हैं क्या क्या होगा। अब यहाँ पे a की अगर बात करें तो a हमारा होता है coefficient of x square, that means a is equal to क्या हो जाएगा, 6। b की बात करें तो कोफिशिएंट ऑफ x होता है, तो b is equal to यहाँ पे हो जाएगा -7। Clear. And c is equal to हो जाएगा नंबर जो हमारा c term होता है 2। क्लियर। अब हम लोग इसी फॉर्मूले में आते हैं, चाहे तो अलग अलग करके दो बार सॉल्व कर लें या फिर चाहे तो एक ही फॉर्मूले में रख के आगे उसको हम ब्रेक कर लेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, साथ ही रख कर चलते हैं इसको। ये हो जाएगा minus b that mean -7 minus 7 plus minus root of b square b square means minus 7 whole square minus 4 into a into c, that means 6 into 2, clear, divided by 2a 2 into 6। अब यहाँ पे हम x का वैल्यू फाइंड कर रहे हैं, x is equal to ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, that means यहाँ से 7 हो गया, प्लस माइनस इसको सॉल्व करेंगे तो स्क्वायर रूट ऑफ 7 का स्क्वायर मीन्स 49 माइनस ये हो जाएगा हम लोगों का 4 6 ज़ा 24, 24 2 ज़ा 48, ठीक है, डिवाइडेड बाई 12। आगे सॉल्व करें इसको तो ये हो जाएगा x is equal to 7 plus minus, यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे 49 में से 48 माइनस होगा तो 1 बचेगा, 1 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 1 ही आएगा, डिवाइडेड बाई 12, ठीक है। तो अब यहाँ से देखो कि हम लोगों का ये क्या हो जाएगा, एक x is equal to हो जाएगा, पहले हम प्लस ले लेंगे तो 7 प्लस 1 बाई 12, ठीक है, और दूसरी बार x का वैल्यू माइनस ले लेंगे तो ये हो जाएगा 7 माइनस 1 बाई 12, क्लियर। यहाँ से अगर बात करें तो x is equal to क्या हो जाएगा 8 बाई 12, 7 प्लस 1 बाई 12, ठीक है। और अगर दूसरे वाले की बात करें इस पर तो ये हो जाएगा x is equal to 7 में से 1 माइनस होगा तो 6 बाई 12, क्लियर। अब चाहें तो इसको और स्मॉल कर लें तो ये हो जाएगा 4 2 ज़ा 8, 4 3 ज़ा 12, और यहाँ पे x की बात करें तो 6 1 ज़ा 6, 6 2 ज़ा 12, क्लियर। इस तरीके से हम लोगों का ये quadratic equation Dharacharya फॉर्मूले से सॉल्व हो गया। x के दो वैल्यूज आ गए हैं, x is equal to 2 by 3 और x is equal to 1 by 2। अब एक चीज़ देखो, अगर इसी क्वेश्चन को हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड से करते तो वहाँ भी आंसर इसका सेम ही आता, उसमें कोई डिफरेंस नहीं होता, ठीक है। तो पहला एग्जाम्पल हो गया, चलते हैं एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। सेकंड एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं 6 plus x is equal to x square. पहले इसको हम क्या करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म में रखेंगे तो ये हम लोगों का हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब देखो एक्स स्क्वायर जो हमारा अब पॉजिटिव हमेशा रहेगा, ठीक है, तो हम बाकी इन टर्म्स को दूसरी तरफ लेके जाते हैं, मीन्स कि 6 प्लस एक्स को एक्स स्क्वायर की तरफ लेके चल रहे हैं, तो ये हो जाएगा minus x minus 6 is equal to 0। ये हमारा quadratic equation का एक स्टैंडर्ड फॉर्म आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसी फॉर्मूले में फिर से वैल्यूज़ को रखेंगे। अब यहाँ पे अगर ए की बात करें तो ए हमारा होता है coefficient of x square, that means 1। B is equal to क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स यहाँ पे क्या है 1 है लेकिन माइनस के साथ में, भाई कोई भी नंबर हो उसमें 1 हमेशा मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। तो b is equal to हो जाएगा -1 और c is equal to हो जाएगा -6, ठीक है। रखते हैं माइनस b means कि -1, तो minus minus 1 plus Minus square root of a sorry b square, तो ये हमारा हो जाएगा -1 का square minus 4 into a means 1 into -6। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं इसको, डिवाइडेड बाई 2a मतलब 2 into 1, x is equal to, आगे सॉल्व करेंगे इसको तो ये माइनस माइनस 1 हमारा क्या हो जाएगा, प्लस का 1 plus minus square root of -1 का स्क्वायर करेंगे तो 1 बचेगा माइनस, अब देखो यहाँ पे 4 1 जा 4, 4 6 जा 24, लेकिन माइनस का तो माइनस माइनस ये हमारा क्या करेगा, इसको प्लस कर देगा 24। ठीक है, डिवाइडेड बाई 2। आगे सॉल्व करते हैं इसको, x is equal to यहाँ से आ जाएगा हम लोगों का 1 प्लस माइनस, अब यहाँ भी देखो स्क्वायर रूट ऑफ 1 प्लस 24 है तो ये हमारा 25 हो जाएगा, 25 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 5 हो जाएगा, डिवाइडेड बाई 2। क्लियर। अब आगे अगर हम लोग देखें तो x is equal to एक टर्म हमारा क्या बनेगा, 1 प्लस 5 बाई 2, 1 प्लस 5 बाई 2, और दूसरे टर्म की अगर बात करें तो अब की बार हमको माइनस लेना है तो यहाँ से हो जाएगा 1 माइनस 5 बाई 2। क्लियर। सॉल्व करते हैं इसको, x is equal to हो जाएगा ये 6 बाई 2। क्लियर, और यहाँ पे हो जाएगा x is equal to minus 4 by 2। इसको सॉल्व करेंगे 2 से 3 टाइम्स हो जाएगा, x is equal to 3 आ गया, और यहाँ से x is equal to क्या आ जाएगा, 2 2 जा 4, that means -2। ठीक है, x के दो वैल्यूज़ हमको यहाँ से मिल गए हैं। तो इस तरीके से हम लोगों का क्या हुआ, DharacharyaFormula से ये quadratic equation सॉल्व हो गया। ठीक है, बाकी आप लोग इसी तरीके से बाकी और भी जो क्वेश्चंस है उसमें सॉल्व करना है आप लोगों को। अब यहाँ पे सिर्फ ध्यान ये रखना है कि हमको जो ए बी और सी का वैल्यू लेना वो यहाँ से साइन के साथ में रखना उसको, ये नहीं कि हम सिर्फ नंबर्स को रखें। ठीक है, ये साइन अगर मिस हो गया तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा फिर। तो इस तरीके से हम लोगों ने फैक्टराइजेशन मेथड भी देख लिया और sridharacharya formula भी देख लिया, दोनों से quadratic equation हम लोगों ने सॉल्व कर लिया। जिन लोगों को फैक्टराइजेशन मेथड देखना वो आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। क्लियर। तो इस क्लास में यहीं तक रखते हैं। बाकी अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.